हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और इस वीडियो में बात करेंगे NETWEB TECHNOLOGIES IPO के डे फर्स्ट subscription के बारे में। पहला दिन किस तरह का गुजरा है नेटवेब टेक का, इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कितना सब्सक्राइब हुआ है, कितना यहाँ पर रिटेलर्स, कितना यहाँ पर एच एन आईज, कितना यहाँ पर क्यू आई बीज, एम्प्लॉयज़, तो हर एक कैटेगरी से कितना कितना पैसा निकल कर आया है ये हम दोस्तों इस वीडियो में पता करने वाले हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट करंट ग्रे मार्केट क्या चल रही है, तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा तो पूरा ज़रूर देखिएगा। उससे पहले अगर अभी तक दोस्तों आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो दोस्तों नेटवेब टेक्नोलॉजीज एक एच सी एस प्रोवाइड करने वाली कंपनी, यानी high end computing solutions provide वाली का, का प्रोवाइड करने वाली कंपनी का IPO ओपन हो गया है और आज फर्स्ट डे भी पूरा कंक्लूड हो चुका है। अभी आपके पास दो दिन और बाकी है, कौन कौन से, एटीन्थ और नाइनटीन्थ, दो दिन कुल मिलाकर बाकी है, जो है eighteenth and nineteenth of July, जिसमें आप इस IPO के अंदर पैसा लगा सकते हैं। दो रुपये पर शेयर की, अ, फेस वैल्यू है, करीबन पाँच सौ रुपये पर शेयर का प्राइस बैंड है। लॉट साइज तीस शेयर्स का है। टोटल जो इशू है वो छह सौ इकतीस करोड़ का है, जिसमें से दो सौ छह करोड़ का है फ्रेश इशू और बाकी का है ऑफर फॉर सेल। अगर आप कंपनी के एम्प्लॉय हैं तो आपके लिए कंपनी ने ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर शेयर का डिस्काउंट भी रखा है, तो आपका जो शेयर है वो पाँच सौ की जगह चार सौ पचहत्तर का मिलेगा। बीएसई और एनएसई दोनों पर इसकी लिस्टिंग भी होने वाली है क्योंकि एक मेन बोर्ड IPO है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों कि जो हाल फिलहाल में लगातार मेन बोर्ड आईपीओज निकल कर आ रहे हैं, और सबसे बड़ी बात क्या है कि अच्छे आईपीओज निकल के आ रहे हैं। और ये आपको मैं शुरुआत से ही कह सकता हूँ कि नेटवेब टेक्नोलॉजीज भी उन अच्छे मेन बोर्ड IPO में से एक है जो आपको बहुत बेहतर करता हुआ नजर आएगा। बेहतर मतलब subscription के टर्म में, ग्रे मार्केट करंटली, या फिर कहूँ मैं लिस्टिंग के टर्म में, ये IPO बढ़िया करेगा। लॉन्ग टर्म की कहानी के बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे। रीज़न सिंपल है कि देखिए लॉन्ग टर्म में पैसा बने ना बने, अभी क्या प्रॉपर लिस्टिंग गेन के लिए पैसा लगाना चाहिए। बिकॉज देखिए हमेशा होता क्या है ना कि लिस्टिंग के ऊपर पैसा बने ना ब-, पैसा बनेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। बाकी लॉन्ग टर्म की कहानी पे ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड नहीं रहते, ये मैंने साफ-साफ देखा भी है। बिकॉज बहुत सारे ऐसे आईपीओ होते हैं जो लिस्टिंग पर बहुत दमखम नहीं दिखा पाते, बट उसके बाद अलग ही तेज़ी दिखाते हैं। बहुत सारे IPO होते हैं और बहुत सारे ऐसे होते हैं जो लिस्टिंग पे बहुत शानदार करेंगे लेकिन उसके बाद उनका डाउनफॉल चालू हो जाता है। तो इसीलिए अभी ज़्यादा हम बात किसकी करेंगे, ओनली फॉर लिस्टिंग, कि लिस्टिंग गेन हो सकता है या नहीं हो सकता है। अब subscription पे देख लेते हैं कितना आज पहले दिन subscription निकल कर आया है। उससे पहले ये देख ले, देख लेते हैं कि सबसे पहले कितना कितना ऑफर किया गया। तो देखिए एंकर इन्वेस्टर्स को 189 करोड़ के शेयर्स जो है वो बेसिकली एलोकेट कर दिए गए हैं, ऑलमोस्ट 29.95% ऑफ द इशू, यानी पूरा 100% में से। फिर आते हैं क्यूआईबी, जिनको 126 करोड़ के शेयर्स ऑफर किए गए हैं, बाकी उनका पोर्शन है 19.97% ऑफ द इशू। उसके बाद आता है एचएनआई, करीबन 94.51 करोड़, 14.98% ऑफ द इशू। और रिटेलर्स को दिए गए हैं दोस्तों 220.52 करोड़, यानी 220.52 करोड़, यानी 34.95% ऑफ द इशू। और बाकी कंपनी के एम्प्लॉयज़ को बचा हुआ दिया गया है पॉइंट नाइन फाइव करोड़ के शेयर यानी point one five percent of the issue. तो इस तरीके से 631 करोड़ का क्लासिफिकेशन जो है वो बेसिकली किया गया डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर। सबको इस इस प्रकार से बेसिकली जो शेयर्स है वो ऑफर किए गए। अब बात करते हैं कि पहले दिन कितना सब्सक्राइब हुआ ये इशू। तो सबसे पहले आ जाते हैं यहाँ पर क्यू आई बीज पे। तो Q I Bs as expected first day नहीं अप्लाई किया, कुछ कोई खास बड़ी बात नहीं है। कुल मिलाकर ओनली 0.03 टाइम्स यानी 3% के आसपास पैसा निकल कर आया है, जिसकी वैल्यू 3.34 करोड़ होती है। ओनली 66,720 शेयर्स के लिए अप्लाई किया गया। लेकिन एच एन आईज ने कुल मिलाकर 3.68 टाइम सब्सक्राइब किया है पहले दिन, जो अपने आप में बहुत बड़ा आंकड़ा है। देखिए एच एन आईज काफ़ी ज़्यादा पार्टिसिपेशन दिखा रहे हैं हर एक I P Os के अंदर, because reason है कि अच्छे I P Os निकल कर आ रहे हैं। 3.68 टाइम्स मतलब 347.45 करोड़ की जो एप्लीकेशन है वो ओनली सिर्फ आज आज के अंदर एच एन आई से आ गई है, यानी कुल मिला के sixty nine lakh forty eight thousand shares के लिए ऑलमोस्ट अप्लाई किया गया है, जिसमें से जो बिग एच एन आईज है उनके द्वारा 3.23 टाइम्स और स्मॉल एच एन आईज के द्वारा 4.58 टाइम्स। इस प्रकार से दोस्तों दोनों कैटेगरीज की तरफ से आज जो है वो बेसिकली यहाँ पर पैसा लगाया गया है। ज़्यादा पैसा जो है वो आज आपको साफ साफ देखने को मिलेगा, दोनों में से एच एन आईज में आया। इसके बाद आते हैं रिटेल कैटेगरी में। तो रिटेल कैटेगरी ने भी 3 गुना दोस्तों भरा है और इसकी वैल्यू कितनी है, 675 करोड़। जी हाँ, six seventy five point six seven crore. पहले ही दिन रिटेल ने करीबन 3 टाइम्स इस IPO को भर दिया है। तो आप समझ सकते हैं कि डिमांड का जो खेल है वो अपने आप में किस प्रकार से चल रहा है। देखिए जिसकी भी डिमांड ज़्यादा होगी लेकिन सप्लाई कम होगी, ऑटोमेटिकली प्राइस जो है वो बढ़ जाएगी, राइट। तो ये साफ साफ आपको देखने को मिल रहा है कि इस इन I P Os के अंदर सप्लाई बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन डिमांड अच्छी है, और इसीलिए दोस्तों जो ग्रे मार्केट है वो भी काफ़ी बूमिंग है, लिस्टिंग भी काफ़ी बेहतर हो रही है। तो रीज़न बहुत सारे हैं, बस आपको ढूंढना आना चाहिए। तो पहले दिन रिटेल ने 3 गुना भर दिया, इसका मतलब यही है कि ये भी उन इश्यूज में से होने वाला है जिनके अंदर अलॉटमेंट बहुत मुश्किल रहेगा। लेकिन ये है कि ज़्यादा एप्लीकेशंस लगाइए, डिफरेंट डिफरेंट डीमैट से लगाइए अगर आपके पास अलग अलग यहाँ पे मेंबर्स है फैमिली में जो एलिजिबल है डीमैट के लिए। आपके पास अगर यहाँ पे डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप डीमैट अकाउंट खोल भी सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है Zerodha की, आप जाके वहाँ पे आ, अपना डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं। कुल मिलाकर जो कंपनी के एम्प्लॉयज़ हैं उन्होंने भी दोस्तों आज 6.96 टाइम्स इस इशू को भरा है, यानी कुल मिलाकर 6.62 करोड़। तो कंपनी के एम्प्लॉयज़ का भी पार्टिसिपेशन आज पहले दिन काफ़ी बेहतर रहा है, काफ़ी इतनी बहुत ज़्यादा अच्छा रहा है। अब एक बात हमेशा ध्यान रखिए, अगर कंपनी का कोई भी एम्प्लॉय पैसा लगा रहा है इसका मतलब उसको पता है कि हाँ कंपनी किस तरह की है, राइट। दूसरी बात ये भी है कि हाँ पैसा भी अच्छा खासा बन रहा है, ये भी अपने आप में एक पॉइंट है। टोटल मिलाकर आज जो इशू पहले दिन सब्सक्राइब हुआ है वो है 2.34 टाइम्स, यानी 1000 करोड़ की बिड या फिर 1000 करोड़ की टोटल मिलाकर उसकी वैल्यू जो है इतना कम पहले दिन IPO ने फेच कर लिया है। तो आप समझ सकते हैं दूसरे तीसरे दिन किस तरह का पैसा निकल कर आएगा। तो मेरा तो साफ साफ मानना है, अगेन ये पर्सनल ओपिनियन है, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, DISCLAIMER है कि मैं तो अप्लाई करूंगा। पहले भी आपको मैंने कल वाले वीडियो में भी कहा था और इस वाले वीडियो में भी कह रहा हूँ कि मैं तो इस IPO के अंदर पैसा ज़रूर लगाऊंगा। आ, बाकी आप सोच सकते हैं, मेरे को लगता है कि कंपनी बहुत अच्छी है और कंपनी के अंदर बिल्कुल यहाँ पर दमखम है, एटलीस्ट लिस्टिंग गेन पर तो पैसा बना के देने का। अब अगर बात करते हैं दोस्तों करंट ग्रे मार्केट की, तो जो करंट ग्रे मार्केट है वो करीबन थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़ चल रही है, ऑलमोस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट ऊपर। तो आप समझ सकते हैं कि अगर आपको थ्री बाय फोर्थ का मुनाफा हो रहा है तो कितना ज़्यादा मुनाफा है। सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ द, मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट अगर आपको मिल रहा है यहाँ पर मुनाफा, मुनाफा तो अपने आप में बहुत बड़ी बात है। But again Netweb technologies company बढ़िया है, आई थिंक प्राइस काफ़ी सही लेकर आई, इसलिए एक इन्वेस्टर जो है वो पैसा बना पाएगा। बाकी पहले दिन जो सब्सक्रिप्शन निकल के आया है वो और इस ग्रे मार्केट को बढ़ाने पर मजबूर कर देगा, अगर मैं ये कहता हूँ तो बिल्कुल गलत बात नहीं है। और आई थिंक यहाँ से ग्रे मार्केट और ऊपर जाएगी जाएगी, इसकी भी चांसेस दिखते हैं। लेकिन ये बात ज़रूर है कि अगेन हो सकता है कि लिस्टिंग के बाद स्टॉक थोड़ा सा वीक पड़ जाए या फिर हो सकता है कि और बढ़ जाए, वो हम बाद में बात करेंगे। लेकिन हाँ, ग्रे मार्केट काफ़ी बढ़िया है। देखिए अच्छे अच्छे इश्यूज निकल कर आ रहे हैं, अच्छे अच्छे IPO निकल कर आ रहे हैं। जस्ट ये है कि बुरे IPO में पैसा ना लगाएं, बिकॉज अगर आप बुरे में लगा देंगे तो फिर आप फंस जाएंगे। और ये बात मैं लगातार कह रहा हूँ, बिकॉज याद रखिए जब मार्केट्स एक बहुत अच्छे मूड में होते हैं ना, तो याद रखिए वो कंपनीज भी आना चालू कर देती है जिन कंपनीज के अंदर या तो ज़्यादा दम नहीं होगा, या तो ये है कि हाँ अभी एक दो क्वार्टर्स में कंपनी ने बढ़िया प्रदर्शन कर दिया और अब अपना IPO लेकर आ गई, और एक इन्वेस्टर ने क्योंकि देखिए IPO में पैसा बन रहा है तो वो डाल दिया, बाकी उसके बाद वो पैसा ना बने। तो ये बात ध्यान रखिए, सिर्फ अच्छी कंपनी से पैसा लगाना है, बिकॉज जब बुल मार्केट चलता है या फिर जब अच्छा मार्केट चलता है तो ऐसी ऐसी कंपनीज निकल कर आती है पैसा जुटाने के लिए, और वो पैसा जुटा भी जाती है, बट बाद में कंपनी को तो पैसा मिल जाता है लेकिन एक निवेशक का पैसा नहीं बन पाता है। और उसके लिए मैं बैठा हूँ, मैं आपको डेफिनेटली बताता जाऊँगा कि कौन सी अच्छी कंपनी है, कौन सी ख़राब कंपनी है। बाकी NETWEB TECHNOLOGIES में आपने आज कितने लॉट्स के लिए अप्लाई किया है ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, बिकॉज कितने लॉट्स के लिए आपने अप्लाई किया ये सबको बताइए कमेंट सेक्शन में, और कितने लॉट्स और अप्लाई करने वाले हैं ये भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this.